Hi guys, welcome back to my youtube channel. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज का मेरा makeup look है, ये है wedding guest makeup look है। इस makeup look को आप मैंने Olivia Panstick से किया है। ये makeup look आप लोग को कैसा लगेगा कमेंट करके बताइएगा। ये लुक को आप ऐसे किसी भी पार्टी में कर सकते हो, किसी फंक्शन में कर सकते हो। ये मैंने Olivia Panstick से मेकअप किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. इसके लिए मैं सबसे पहले फेस पे टोनर अप्लाई अप्लाई करूँगी। फेस पे टोनर से आपका स्किन जो होता है हाइड्रेट हो जाता है, मेकअप करने में आसानी रहता है, आपका पोर्स जो होता है वो क्लोज हो जाता है। अब मैं फेस पे सीरम लगा लूँगी। आपके पास जो भी सीरम है अप्लाई कर सकते हो, फेस पे लगा सकते हो। सीरम से एक फेस पे ग्लोइंग मेकअप, थोड़ा ग्लोइंग चेहरा देता है, हाइड्रेट स्किन हो जाता है आपका। अब मैं मॉइस्चराइजर, लक्मे का मॉइस्चराइजर लगाऊंगी। मॉइस्चराइजर लगाने से भी आपका फेस हाइड्रेट होता है और मेकअप पैची पैची सा नहीं होता है। अब मैं प्राइमर के एज ए प्राइमर के रूप में लूँगी मैं aloe vera gel. Aloe vera gel primer के रूप में काफ़ी अच्छा होता है और प्राइमर इसलिए लगाया जाता है कि आपके मेकअप जो Long Lasting रहे, आपके स्किन पे कोई हार्म ना पहुँचे। अब मैं ये Olivia Panstick से अपने ब्रश के हेल्प से, से ब्यूटी ब्लेंडर सॉरी मैं ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी तरह से ब्लेंड आउट कर लूँगी। शेड नंबर मुझे नहीं पता कौन सा शेड है, देखिए ये हल्का पिंक शेड में है। अगर मेरे पास शेड उस पर लिखा होगा, बहुत पुराना है ये, तो मैं इस पर अगर शेड लिखा हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, प्रोवाइड कर दूँगी आप लोग वहाँ से। अब मैं ये अपने अंडर आई को जहाँ जहाँ मुझे फेस का हाईलाइट करना वहाँ मैं इस कंसीलर को अप्लाई कर लूँगी। ये कंसीलर भी मेरा स्विस ब्यूटी का ये मेरा कंसीलर है और ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी तरह से ब्लेंड आउट कर लूँगी। अब मैं ये वाइट टोन का फेस पाउडर है, इससे इसी से मैं अपने बेस को सेट कर लूँगी कि ताकि ये मैं ज़्यादा ज़्यादा लगाऊंगी, एक्स्ट्रा बाद में मैं रिमूव कर दूँगी। अब मैं कंटूर के लिए मैं आई शेडो पैलेट से ब्राउन कलर का पिक करूँगी एक ब्रश के हेल्प से, और एक नोज़ का भी कंटूर कर लूँगी इसी ब्रश के हेल्प से, ताकि मेरा नोज़ थोड़ा सा पतला दिखे, शार्प दिखे और आपका फेस भी जो होता है वो हल्का शार्प दिखे। फिंगर के हेल्प से मैं अपने नोज़ का जो कंटूर मैंने किया है अच्छी तरह से ब्लेंड आउट कर लूँगी और ब्रश के हेल्प से अपने चिक पर जो मैंने किया है। अब मैं ब्लशर अप्लाई कर लूँगी। मिस रोज़ का ये मेरा ब्लशर है। तो अभी कुछ ज़्यादा आपको लग रहा होगा, थोड़ी देर में अच्छी तरह से सेट हो जाएगा ब्लश, तो इतना ज़्यादा नहीं दिखेगा, अभी आपको ज़्यादा दिखेगा। अब मैं हाईलाइटर अपने नोज ब्रिज पे, जहाँ क्यूपिड बो पे, फोरहेड पे, चिक बोन पे, जहाँ जहाँ मुझे हाईलाइट चाहिए था, हाईलाइटर मुझे काफ़ी पसंद है। हाईलाइटर लगाने से आपका फेस पे जब भी लाइट पड़ता है तो आपका एक अच्छा सा मेकअप ग्लॉसी सा दिखता है, शाइन सा मेकअप दिखता है आपका। अब मैं अपने आईब्रो के स्पूली की हेल्प से पहले ब्रश कर लूँगी अच्छी तरह से। अब मैं उसी ब्रश के आई शेडो में हल्का सा डालते हुए उसी ब्रश को नेचुरल रखने के लिए मैं उसी ब्रश को अपने आईब्रो पे थोड़ा सा चला दूँगी। अब मैं ब्लैक कलर का आई शेडो लूँगी क्योंकि मुझे हेलो आई मेकअप लुक करना है, तो मैं आउटर वी को और इनर वी को उस ब्लैक आई शेडो से डार्क करूँगी और हल, उसी ब्रश को हल्का सा क्रीज एरिया को भी हल्का डिफाइन कर लूँगी। दोनों आउटर वी और इनर वी जो होता है उसे मैं डार्क करूँगी। हल्का हल्का अपने क्रीज एरिया को भी हल्का हल्का डिफाइन करते जाओ, कलर हल्का हल्का कलर देते जाओ, थोड़ा थोड़ा पिक करूँगी ब्रश की हेल्प से। और अब मैं हल्का ब्राउन कलर का लूँगी अपने क्रीज एरिया को के ऊपर जस्ट ऊपर मैं एज ए ट्रांसपेरेंट कलर के रूप में ऐसे यूज करूँगी। अब मैं गोल्डन सिमर कलर का फिंगर के हेल्प से पिक करूँगी और अपने लिड को बीच में मिडिल में लगा लूँगी। तो मेरा हेलो आई मेकअप कंप्लीट है। अब मैं आईलाइनर लगा लूँगी। आईलाइनर कौन सा है मुझे याद नहीं है कौन सा मैं लगाई हूँ। हाँ, तो आपके पास जो भी हो अपना यूज कर, आप जो भी आपके पास जो भी आईलाइनर हो आप यूज कर सकते हो। ऐसा नहीं कि जो मैं यूज करूँ आप वही यूज करें, आपके पास जो भी हो आप यूज कर सकते हो। अब उसी ब्रश के हेल्प से मैं अपने लोअर लैश को भी ब्लेंड आउट कर लूँगी ताकि मेरा आंखें थोड़ी बड़ी दिखे। अब मैं वाइट काजल लेके अपने अपने वाटर लाइन पे लगा लूँ। अब मैं लिपस्टिक लगाने के लिए मैं हल्का red colour, red maroon colour का क्रेयॉन लूँगी। ये मिस रोज़ का क्रेयॉन है। अपने होंठ को फिल कर लिपस्टिक लगाई। अब मैं अपने आई कॉर्नर को भी हाईलाइट कर लूँगी। अब मैं मेकअप फिक्सर से अपने मेकअप को अच्छी तरह से सेट कर लूँगी। मेरा मेकअप कंप्लीट। तो I hope आप लोग को ये video पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video को लाइक कर दीजिएगा। Bye bye.